उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव खत्म होने के बाद भाजपा की सरकार बन चुकी है। प्रदेश में सभी मंत्रियों को उनके मंत्रिमंडल भी दे दिए गए हैं, लेकिन प्रदेश का सियासी रोमांच खत्म होता नहीं दिखता। चुनाव से पहले प्रदेश की लोकप्रिय चाचा भतीजा की जोड़ी के बीच सब कुछ ठीक होने का दावा हो रहा था, लेकिन चुनाव के बाद मामला उल्टा दिखता है। भतीजे अखिलेश यादव से चाचा शिवपाल यादव ऐसे नाराज हो गए हैं कि उनके बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। माना जा रहा है कि बहू अपर्णा यादव की तरह वो भी अखिलेश यादव को बड़ा झटका दे सकते हैं। खबर तो ये भी है कि शिवपाल यादव जल्द ही भाजपा का हिस्सा होंगे। बुधवार को शिवपाल यादव ने सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ मुलाकात भी की। इस मुलाकात पर जब उनसे पूछा गया तब उन्होंने इस मुलाकात को शिष्टाचार भेंट बताया। उन्होंने ये भी कहा कि वक्त आने पर ही इस पर बोलेंगे और भविष्य के फैसले को लेकर उनसे जब सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि वक्त आने पर इसका खुलासा भी कर देंगे। शिवपाल के इस रहस्यमयी बयान से सियासी गलियारों में चर्चा तेज है। आपको बता दें कि इससे पहले शिवपाल यादव ने दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात की थी। जिस तरीके से चाचा भाजपा के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं, उससे सियासी गलियारों में चर्चाओं का दौर गर्म होता जा रहा है। सूत्र कह रहे हैं कि इटावा से दिल्ली जाने के दौरान शिवपाल ने पूर्व विधायक हरिओम यादव से भी मुलाकात की थी। वहीं शिवपाल यादव गुरुवार की सुबह राजधानी लखनऊ में एक कार्यक्रम में पहुंचे और माना यह जा रहा है कि जल्द ही शिवपाल यादव बड़ा ऐलान भी कर सकते हैं। यूं तो चाचा शिवपाल और अखिलेश यादव में साल 2017 विधानसभा चुनाव से ही तलखी देखी जा रही थी। मुलायम सिंह यादव के बाद सपा में दूसरे नंबर की हैसियत रखने वाले शिवपाल ने तब न सिर्फ पार्टी से अलग होने का फैसला किया था, बल्कि उन्होंने अपनी अलग पार्टी भी बना ली थी। पार्टी का नाम प्रगतिशील समाजवादी पार्टी रखा गया। सपा की बागडोर मुलायम के हाथ से अखिलेश के हाथ में जाने के बाद से ही शिवपाल बागी होने लगे। हालांकि प्रसपा के गठन से भी शिवपाल को कोई खास लाभ हुआ नहीं। साल 2022 के चुनाव में चाचा भतीजे के बीच दूरियां कम हुई। शिवपाल ने स्वीकार किया कि उन्होंने अखिलेश को अपना नेता मान लिया है। उन्होंने दावा भी किया कि साल 2022 के चुनाव के बाद अखिलेश मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। हालांकि अखिलेश की ओर से भी बड़ा दिल दिखाने का काम नहीं किया गया। मुलायम सिंह के कहने पर शिवपाल ने सपा के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ना स्वीकार तो कर लिया, लेकिन अखिलेश ने प्रसपा को एक भी सीटें नहीं दी। चुनाव में सपा को मिली हार के बाद अखिलेश ने अपनी सांसदी छोड़ दी और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष बनने का फैसला किया। इस पर भी शिवपाल यादव का कहना था कि उन्होंने सपा के सिंबल पर चुनाव लड़ा था और समाजवादी पार्टी के लिए वो खासा एक्टिव रहे। उन्हें हर बैठक में बुलाया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। देखना यह है कि चाचा भतीजे की ये जंग आखिर कहां जाकर थमती है। Video desk Amar Ujala dot com.
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।